रूस यूक्रेन संकट का आज छठा दिन है और महायुद्ध की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं। रूस की तरफ से किए जा रहे हमले ने यूक्रेन की स्थिति पूरी तरह से भयावह कर दी है। लगातार हो रहे हमले के कारण काफी संख्या में सैनिकों के साथ आम लोग भी हताहत हुए हैं। कई शहरों में हो रहे धमाकों के बीच भारी संख्या में लोग पलायन भी कर रहे हैं। इस बीच बेलारूस में यूक्रेन और रूस के बीच पांच घंटे तक बातचीत हुई थी। बातचीत में इस मसले का कोई समाधान नहीं निकल पाया। वहीं अब यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना है कि रूसी सैनिकों ने यूक्रेन पर गोलीबारी बहुत तेज कर दी है। राष्ट्रपति ने इसे सोमवार को ही वार्ता के दौरान अपनी सरकार को झुकाने के लिए मजबूर करने का प्रयास बताया। उन्होंने कहा कि अब रूस दबाव बनाने की रणनीति कर रहा है, दबाव लगातार बना रहा है। आप बता दें कि खार्किव हो या कीव हो, चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ बमबारी नजर आ रही है। वहीं रूस का वैक्यूम बम का भी अटैक की तस्वीरें लगातार सामने आ रही है। वहीं कुशीनगर की बिहार सीमा पर सटे तमकुहीराज विधानसभा में अपने प्रत्याशी अजय कुमार लल्लू की चुनावी जनसभा संबोधित करने के दौरान कांग्रेस नेत्री प्रियंका गांधी ने कहा कि बीजेपी का एक ही लक्ष्य है कि आपका इस्तेमाल कर सत्ता में रहना। राजनीति की दिशा बदल गई है। सरकार गरीबों के लिए नहीं बल्कि उद्योगपतियों के लिए काम कर रही है। बीजेपी जनता की समस्याओं को नकार कर राजनीति कर रही है।